संसद के मानसून सत्र का हुआ आगाज, पहले ही दिन एक्शन में दिखा विपक्ष। विपक्ष के हल्ला बोल के चलते लोकसभा की कार्यवाही कर दी गई थी स्थगित। राष्ट्रपति चुनाव के लिए मतदान जारी, देश के 15वें राष्ट्रपति के लिए हो रहा है चुनाव। अब तक कई सांसद और केंद्रीय मंत्री डाल चुके हैं वोट। राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोटिंग जारी, मतगणना के बीच विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा बोले, राष्ट्रपति चुनाव में पैसे का खेल, प्रजातंत्र बचाने के लिए मुझे करें वोट। देश में अब उपराष्ट्रपति चुनाव ने मचाई हलचल, एनडीए उम्मीदवार जगदीप धनखड़ ने किया नामांकन, 6 अगस्त को होनी है वोटिंग। जगदीप धनखड़ के नामांकन से राहत में टीएमसी, कहा हमें परेशान करने का मिला इनाम, एनडीए के उपराष्ट्रपति उम्मीदवार हैं धनखड़। बढ़ती महंगाई को लेकर कांग्रेस नेता rahul gandhi ने मोदी सरकार को घेरा, ट्वीट कर कहा bjp कर रही देश की अर्थव्यवस्था को नष्ट। ज्ञानवापी मामले में दायर नई याचिका पर सुनवाई करेगा सुप्रीम कोर्ट, आगामी 21 जुलाई को होगी सुनवाई। याचिका में मांगी गई परिसर में मिले शिवलिंग की पूजा करने की अनुमति। क्रिप्टो करेंसी पर लग सकता है बैन, आरबीआई क्रिप्टो करेंसी पर बैन लगाने के पक्ष में, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद को दी जानकारी। मध्य प्रदेश के धार में हुआ हादसा, पुल से नर्मदा नदी में गिरी बस, 13 लोगों की गई जान, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। देश में कोरोना मामलों में दर्ज हुई बड़ी गिरावट, पिछले 24 घंटे में मिले 16,935 नए केस, 51 की गई जान। पंजाब उपचुनाव में इमरान खान को मिली बड़ी जीत, 20 में से 16 सीटों पर तहरीक इंसाफ ने की जीत हासिल, शरीफ परिवार के गढ़ में फिर बड़ी सेंधमारी। बढ़ रही है श्रीलंका के पूर्व राष्ट्रपति राजपक्षे की मुसीबतें, 15 दिन से ज्यादा अपने देश में शरण नहीं दे पाएगी सिंगापुर सरकार, विदेश मंत्रालय ने कहा सिंगापुर आमतौर पर नहीं देता शरण। श्रीलंका में फिर लगाई इमरजेंसी, 4 महीने में चौथी बार लगा आपातकाल, कार्यवाहक राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने की घोषणा। चीन और सूडान में बाढ़ का कहर जारी, 13 लोगों की गई जान, पानी में डूबे सैकड़ों घर। अमेरिका के मॉल में हुई ताबड़तोड़ गोलीबारी, 3 लोगों की गई जान, 2 घायल, आर्म्ड सिविलियन ने की हमलावर पर फायरिंग। रेलवे ने आज 120 से भी ज्यादा ट्रेनों को किया रद्द, कई ट्रेनों के बदले गए रूट्स, बारिश और खराब मौसम के चलते लिया फैसला। गूगल के खिलाफ कदम उठाने की तैयारी में भारत सरकार, डिजिटल मीडिया के साथ सही रेवेन्यू शेयर करना होगा, नहीं तो खत्म होगा मोनोपोली का गलत इस्तेमाल। अमेरिका के यूजीन में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में उतरने की तैयारी में खिलाड़ी नीरज चोपड़ा, चैंपियनशिप को लेकर बताया अपना टारगेट, कहा बेहद कड़ा होगा मुकाबला।
सुष्मिता सेन और ex IPL chairman Lalit Modi अपने रिलेशनशिप को लेकर हो रहे ट्रोल। अब गोल्ड डिगर कहने वालों को सुष्मिता ने दिया जवाब, कहा मेरे पास सोना नहीं हीरे की परख रखने वाले जोहरी का है हुनर। कार्तिक आर्यन की नई फिल्म का हुआ ऐलान, बजरंगी भाईजान के कबीर खान संभालेंगे निर्देशन की कमान। फिल्म में कार्तिक के साथ साजिद नाडियावाला आएंगे नजर।